Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कैसे करोगे। अगर आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक नहीं करते हो तो आपका जो pan card है वो किसी काम का नहीं रहेगा। इसका जो डेट है वो 30 जून 2023 तक आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कर सकते हो। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट और इजी प्रोसेस दिखाएंगे कि आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो पहले आपको मैं ये दिखाता हूं कि आप अपने pan card का स्टेटस चेक कैसे करोगे कि आपका जो pan card है वो aadhaar के साथ लिंक है या नहीं। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा e filing G O V in. तो आपके सामने यहाँ पे W W dot income tax dot G O V dot in का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। तो आपको ओपन कर देना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली साइट पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। उसके बाद आपको यहाँ पे W W dot income tax dot G O V dot in का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर देना है। ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो जो लास्ट डेट थी 31 मार्च 2023 को, लेकिन वो एक्सटेंड कर दी है वो जो है 30 जून 2023 तक। तो तब तक आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको मैं दिखाता हूँ कि आप अपना जो स्टेटस है वो चेक कैसे करोगे pan card का कि इसके साथ aadhar card नंबर लिंक है या नहीं। तो आपको यहाँ पे क्विक लिंक्स में एक ऑप्शन आ रहा है लिंक aadhar स्टेटस, तो आपको इस पे क्लिक करना है। लिंक aadhar स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे वेबसाइट जो है वो ओपन हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे अपना pan card नंबर फिल करना है और यहाँ पे आपको अपना aadhar card नंबर फिल करना है। दोनों चीज़ें फिल करने के बाद pan card नंबर और aadhaar नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है व्यू लिंक aadhaar स्टेटस का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे दिखा रहा है PAN not linked with Aadhaar, तो ये जो pan card है वो aadhaar के साथ लिंक नहीं है, ये जो pan card है वो aadhaar के साथ लिंक कराना है। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा मैं कि आप अपने pan card को aadhar card के साथ लिंक कैसे करोगे। अगर आपका pan card जो है वो लिंक ऑलरेडी होगा तो आपको यहाँ पे दिखाएगा PAN number is linked already with this Aadhaar. तो उसके बाद आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको फिर से यहाँ पे होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपको दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है लिंक aadhaar का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। लिंक aadhaar वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे होम पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे कुछ नोट दिया गया है। इसमें जो आपको कुछ नोट दिया गया है कि अगर आप सिटीजन ऑफ इंडिया है तो आपको ये जो आधार पैन लिंकिंग है ज़रूरी नहीं है, या आप state of residence Assam, Meghalaya या जम्मू कश्मीर के हो तो आपको ये चीज़ जो है वो ज़रूरी नहीं है कि आपका जो आधार है वो पैन के साथ लिंक होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना pan card नंबर फिल करना है। Pan card नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपको अपना aadhaar card नंबर फिल करना है। दोनों चीज़ें फिल करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे वैलिडेट वाले ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाएगा पेमेंट डिटेल्स not found, तो आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है continue to pay through e pay tax, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना pan card नंबर फिल करना है और यहाँ पे आपको अपना फिर से pan card नंबर कंफर्म करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद मोबाइल नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाला एक ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो कि आपका ओटीपी जो है वो 15 मिनट्स के अंदर अगर आप अपना ओटीपी यहाँ पे एंटर नहीं करेंगे आपका जो ओटीपी है वो एक्सपायर हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे 6 डिजिट ओटीपी एंटर करना है जो आपके मोबाइल नंबर पे सेंड किया जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाला एक ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा you have successfully verified through mobile OTP, तो आपका जो pan card नंबर और नेम जो है वो आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाला एक ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफ्यूजन है, तो आपको यहाँ पे कोई घबराने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे पहली जो ऑप्शन आ रहा है इनकम टैक्स का, तो आपको इसी पे प्रोसीड करना होगा। इस पे प्रोसीड करने के बाद यहाँ पे आपको असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। इसमें आपको लेटेस्ट ईयर ही डालना होगा जो कि 22-23 आ रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप ऑफ जो पेमेंट है, यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है अदर रिसिपिएंट 500, तो आपको ये वाला सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखा देगा आपकी जो पेमेंट है वो थाउजेंड रुपीज करनी है। यहाँ पे आपका फाइन जो है pan card के लिए लिंक करने का। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कंटिन्यू का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी पेमेंट करनी होगी। तो यहाँ पे आप आपके पास अगर नेट बैंकिंग अवेलेबल है तो आप यहाँ से एक्सिस बैंक, कनारा बैंक या आईसीआईसीआई बैंक या पंजाब नेशनल बैंक अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप यहाँ से नेट बैंकिंग से अपनी पेमेंट कर सकते हो। या आपके पास डेबिट कार्ड अवेलेबल है, जो कि डेबिट कार्ड खाली इन्हीं बैंक का होना चाहिए। अगर आपके पास अदर बैंक होगा तो आपका जो पेमेंट है इस वाले ऑप्शन से नहीं होगा। तो सब बड़े-बड़े यूट्यूबर्स ने आपको यही बताया है कि आपको यहाँ पे ये वाला बैंक सेलेक्ट कर देना, उसके बाद आपकी पेमेंट हो जाएगी। ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको यहाँ पे फिर से एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ एक आइकन आ रहा है, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लास्ट वाला एक ऑप्शन आ रहा है जो कि पेमेंट गेटवे है। खाली उनको बोल रहा हूँ मैं जिनका अदर बैंक है, जिनका यहाँ पे बैंक ऑप्शन नहीं आ रहा है या उनके पास नेट बैंकिंग अवेलेबल नहीं है या किसी के पास खाली डेबिट कार्ड होता है, तो आप यहाँ से लास्ट वाला जो ऑप्शन है आपके पास पेमेंट गेटवे का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। पेमेंट गेटवे पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कोई भी बैंक हो, अगर आपके पास अदर बैंक है, इनमें से नहीं है जो कि फेडरल बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक आ रहा है, तो आप इनमें किसी एक को भी सिलेक्ट कर सकते हो। किसी एक को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से अदर बैंक से भी डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे कोटक बैंक सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालनी है, जिसपे आपको पेमेंट एक्नॉलेजमेंट जो स्लिप है वो प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद यहाँ पे click here to receive get invoice in your box और I have understood the terms and condition, इन दोनों पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको इनवॉइस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं करना है। अगर आप यहाँ से इनवॉइस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ पे डिटेल्स देनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको I understand the terms and condition और यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको मैं एक चीज़ फिर से रिकमेंड कर रहा हूँ, यहाँ से आपको कोटक जो महिंद्रा बैंक है वही सिलेक्ट करना है पेमेंट गेटवे वाले ऑप्शन से, ताकि आप किसी भी बैंक से अगर आपका डेबिट कार्ड है या आपके पास नेट बैंकिंग है, यूपीआई है, तो आप इजीली अपनी पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद आपके पास अगर डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर देंगे, नेट बैंकिंग है तो नेट बैंकिंग। तो यहाँ से मेरे पास डेबिट कार्ड अवेलेबल है तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ से आपके पास अगर रुपे है, मास्टर है या वीज़ा जो भी होगा आपके पास, आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे card number, expiry date, CVV और कार्ड होल्डर नेम डालना होगा और आपको यहाँ पे मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपने बैंक वाले पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा। आपको यहाँ पे अपना ओटीपी फिल करना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करना। जैसे कि देख सकते हो फाइनली हमने पेमेंट कर दी, चालान पेमेंट is successful. आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ से आपको अपनी जो रिसिप्ट है वो डाउनलोड कर देनी है। यहाँ पे आपको रिसिप्ट डाउनलोड कर देनी है। रिसिप्ट डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ से अपनी जो डिटेल है वो चेक कर सकते हो। तो उसके बाद आपको कम से कम दो दिन का वेट करना है। दो दिन का वेट करने के बाद आपको फिर से ई फिलिंग वाले ऑफिशियल, जब आप पेमेंट कर देते हो तो आपको यहाँ पे दो दिन का वेट करना है। दो दिन का वेट करने के बाद आपको यहाँ पे लिंक आधार स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लिंक आधार स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना Pan card नंबर और aadhaar card नंबर डालना होगा। Pan card नंबर और aadhaar card नंबर डालने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे व्यू aadhar स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। व्यू aadhar स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आएगा ओटीपी का, क्योंकि आपको दो दिन का कम से कम वेट करना है पेमेंट के बाद। दो दिन का वेट करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ओटीपी का, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको बताया जाएगा कि आप क्लिक here to UDI को ये चीज़ जो है वो सेंड करो और आपका जो aadhar link स्टेटस है विद Pan card वो हो जाएगा। ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट कर देना, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, अल्लाह हाफिज़।